हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम डिस्कस करेंगे यूजेस ऑफ carboxylic acid. अभी तक हमने carboxylic acids के बारे में काफ़ी सारी नॉलेज गेन कर ली है, जिसमें हमने सबसे पहले उसकी इंट्रोडक्शन को देखा था, फिर हमने उसके नॉमेनक्लेचर और स्ट्रक्चर को समझा था, फिर उसके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन को ऑब्जर्व करते हुए उसकी प्रॉपर्टीज़ को देखा था, जहां पर हमने उसके डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को ऑब्जर्व करा था। सो, इन सारे के सारे carboxylic acid के डिस्कशन में हमने ओवरऑल क्या कंक्लूजन ड्रॉ करा था कि इस तरीके से हमारे पास carboxylic acid मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर होता है, जिसमें कार्बोनिल ग्रुप के साथ साथ एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप की प्रेजेंस होती है, और इसी वजह से जो हमारा कार्बोक्सिलिक फंक्शनल ग्रुप है इसे कार्बोनिल कैटेगरी में इंक्लूड ना करके कार्बोक्सिल कैटेगरी में हम इंक्लूड कर रहे थे, जिसके अंदर carbonyl plus hydroxyl part involve होता है। तो हमने इसकी डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शन समझी थी और वो रिएक्शंस जो थी वो इसके किस बिहेवियर या किस एस्पेक्ट को एक्सप्लेन करी थी कि सबसे पहली बात ये पोलर नेचर का है, बट इसकी पोलैरिटी जब हम Aldehydes और Ketones के रिस्पेक्ट में कंपेयर करते हैं तो वो कम है। कम क्यों थी इसकी पोलैरिटी? क्योंकि हमारे पास यहाँ पर क्या है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है और ऑक्सीजन पर हमारे पास है लोन पेयर जो इसके अंदर इसकी रेजोनेंस के अंदर इन्वॉल्वमेंट शो करते हैं। तो इसका मतलब है इसके different different resonating structures possible हैं, जो ओवरऑल इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर को डिक्रीज कर रहे थे, जिस वजह से इसकी थोड़ी सी पोलैरिटी कम हो रही थी और इसका हल्का सा इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर डिक्रीज हो रहा था। फिर हमने रिएक्शन करते हुए समझा था कि अगर हमें इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज करना है तो हमें यहाँ पर ये जो हमारा कार्बोनिल कार्बन है इसके ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करना पड़ेगा, ताकि ये जो ऑक्सीजन है इसके ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज आएगा ये अपने ऊपर वो होल्ड करना नहीं, होल्ड नहीं कर सकता, तो उसके लिए यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करेगा जिससे कार्बन पर डेफिशिएंसी क्रिएट हो जाएगी और उस डेफिशिएंसी की वजह से उसका जो ओवरऑल इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज हो जाएगा। सो इस तरीके से हम उसके इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। और हमने इसके स्ट्रक्चर में क्या ऑब्जर्व करा था कि जो ये हमारे पास कार्बोक्सिल कार्बन है, इस कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp2 hybridized, क्योंकि ये sp2 hybridization शो कर रहा है तो ये कैसी ज्योमेट्री में एग्जिस्ट करेगा, ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री में ये एग्जिस्टेंस अपनी शो करेगा। sp2 hybridization क्यों है? क्योंकि यहाँ पर कार्बन ने 4 बॉन्ड्स इन 3 डिफरेंट डायरेक्शंस में फॉर्म करे हुए हैं। फिर इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी में हमने इसकी डिफरेंट डिफरेंट इंटरेक्शंस को समझा था, जहां पर हमने ऑब्जर्व करा था कि carboxylic acid जो है वो काफ़ी अच्छी हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करता है, जिस वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट और इसकी जो सॉल्युबिलिटी है वो बाकी Aldehydes और Ketones के रिस्पेक्ट में डिफरेंट मिलती है। इसका बॉइलिंग पॉइंट जो है बाकी सारे के सारे मॉलिक्यूल्स के रिस्पेक्ट में ज़्यादा मिलता है। हमने अभी तक जितने मॉलिक्यूल स्टडी करे थे उसमें हमारे पास एक मॉलिक्यूल था अल्कोहल, जिसको हमने ऑब्जर्व करा था कि इसका बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शंस काफ़ी अच्छी होती है। बट उससे भी ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट हमें हमारे carboxylic acids का मिला, क्योंकि इसके अंदर जो हमारे हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो सिर्फ और सिर्फ लिक्विड स्टेट में नहीं, वेपराइज होने के बाद वो वेपर फॉर्म में भी एग्जिस्टेंस शो करती है। सो, उसका मतलब है कि वहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को ब्रेक करना और भी ज़्यादा डिफिकल्ट है, इसके लिए और भी ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। फिर हमने उसके डिफरेंट डिफरेंट सॉल्युबिलिटी के एस्पेक्ट को डिस्कस करा था और फर्दर जब हमने उसकी केमिकल रिएक्शंस को देखा था तो हमने उसके एसिडिक बिहेवियर को समझा था। हमने अभी तक जितने भी मॉलिक्यूल्स देखे हैं उनमें एसिडिक बिहेवियर समझा था, जिसके अंदर हमने ऑब्जर्व करा था कि प्रीवियस जो ट्रेंड है हम वैसे ही रखेंगे, Phenols वाले केस के साथ हम कंपेयर करेंगे हमारे कार्बोक्सिल एसिड ग्रुप को, क्योंकि हमारे पास जो लास्ट हमारे ट्रेंड में आ रहा है वो फिनॉल आ रहा है। तो अगर फिनॉल के रिस्पेक्ट में वो हायर आ जाता है हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड पार्ट, तो वो सबसे आगे प्लेस हो जाएगा हमारे पूरे की पूरी सीरीज के अंदर। तो हमने वहां पर भी हमारे डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जर्वेशंस को देखा था और उससे हमने कंक्लूड करा था कि हमारा जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो बाकी सारे मॉलिक्यूल्स के रिस्पेक्ट में ज़्यादा एसिडिक है, और उस एसिडिटी को फर्दर किन फैक्टर्स की वजह से इन्फ्लुएंस हो रहा था, वो किस वजह से आपके पास increase decrease in acidic strength observe हो रहा था, वो भी हमने डिस्कस करे थे। हमने उसके अंदर फिजिकल एस्पेक्ट्स भी देखे थे और ऑर्गेनिक एस्पेक्ट्स भी देखे थे। फिजिकल एस्पेक्ट्स में हमने वहां पर पी के ए की वैल्यू के अकॉर्डिंग उसके अंदर उसकी एसिडिटी को डिटरमाइन करा था, और ऑर्गेनिक एस्पेक्ट में हमारे पास जो ग्रुप्स प्रेजेंट है विच आर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स, उनके रिस्पेक्ट में हमारे कार्बोक्सिलिक एसिड मॉलिक्यूल्स की एसिडिटी को एक्सप्लेन करा था। तो ये कुछ हमारी जनरल प्रॉपर्टीज थी जिनके बिहेवियर को ऑब्जर्व करते हुए हमने उसके केमिकल रिएक्शन के बिहेवियर को ऑब्जर्व करा था कि किस तरीके से इन सारी प्रॉपर्टीज को अपने अंदर इन्वॉल्व करके, इनको यूज करके वो केमिकल रिएक्शंस के अंदर हमें ऑब्जर्वेशन शो करेगा। सो, उसके अकॉर्डिंग हमने डिफरेंट डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस को डिस्कस करा था, जिसमें हमने देखा था कि हमारा जो कार्बोक्सिलिक एसिड मॉलिक्यूल है ये अलग अलग टाइप के रिएक्शन शो करता है। फर्स्ट रिएक्शन में इसने H, ये O और H का बॉन्ड ब्रेक करा था। सेकेंड रिएक्शन में इसने कार्बन और हाइड्रोक्सिल ग्रुप का बॉन्ड ब्रेक करा था। थर्ड रिएक्शन में हमने ये प्रॉपर जो हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है इसकी पूरे की पूरी रिएक्शन को ऑब्जर्व करा था। और फोर्थ टाइप की रिएक्शन में हमारे पास यहाँ जो हाइड्रोकार्बन पार्ट लगा हुआ है उसकी रिएक्शन को ऑब्जर्व करा था कार्बोक्सिलिक एसिड मॉलिक्यूल्स में। तो इसका मतलब है कि हमने इसके हर एक एस्पेक्ट को अच्छे से देख लिया था। अब हमारे पास जो सिर्फ और सिर्फ इसका एस्पेक्ट बचता है that is uses of carboxylic acid, यानी अब हमें यहाँ पर किस तरीके से हम कार्बोक्सिलिक एसिड को हमारी डे टू डे लाइफ में, हमारे कमर्शियल सेक्टर में, हमारे केमिकल सेक्टर में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में कैसे यूज कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर ऑब्जर्व करना है। सो वन बाय वन करके हम इसके यूजेस को डिस्कस करते हैं। सो, यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास है मिथेनोइक एसिड। मिथेनोइक एसिड क्या हमारे पास एच सी ओ एच, यानी एक ऐसा कार्बोक्सिलिक एसिड जिसमें सिर्फ एक ही कार्बन की इन्वॉल्वमेंट है। So methanoic acid is used in rubber, textile, dyeing, leather and electroplating industry. Methanoic methanoic acid का काफी ज्यादा यूज है, आपकी रबर इंडस्ट्री में यूज करा जाता है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज करा जाता है, डाइंग इंडस्ट्री में यूज करा जाता है डिफरेंट डिफरेंट क्लॉथ्स को डाई करने के लिए, लेदर इंडस्ट्री में यूज करा जाता है और इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्री के अंदर भी यूज करा जाता है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री है जिसमें आप एक मेटल की सरफेस के ऊपर दूसरे मेटल की कोटिंग करते हो। सो, यहाँ पर हमें मेथनोइक एसिड के डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज में इन्वॉल्वमेंट ऑब्जर्व हो रही है। तो इसका मतलब है कार्बोक्सिलिक एसिड का तो काफी वाइड इंप्लीमेंटेशन है, काफी वाइड यूजेस हैं, तो उन्हीं यूजेस को हमें यहाँ पर कवर करना है।
नेक्स्ट हमारे पास है इथेनोइक एसिड, यानी 2 carbon containing carboxylic acid. It is used as solvent and as a vinegar in food industry. ये आपकी फूड इंडस्ट्री में यूज करा जाता है विनेगर की तरह, और सॉल्वेंट की तरह भी यूज करा जाता है फूड इंडस्ट्री में भी और डिफरेंट डिफरेंट केमिकल इंडस्ट्रीज के अंदर भी। नेक्स्ट हमारे पास है hexane dioic acid, which is used in manufacture of nylon 6,6। Nylon 6,6 एक बा-, बहुत ही अच्छा पॉलीमर है जिसके डिफरेंट डिफरेंट यूजेस आपको ऑब्जर्व होते हैं। उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम हेक्सेन डायोइक एसिड को यूज करते हैं। उनमें से जो हम रिएजेंट्स यूज करते हैं ना नायलॉन 6,6 की प्रोडक्शन में, उसमें से एक रिएजेंट हमारे पास हेक्सेन डायोइक एसिड है। नेक्स्ट आपके पास है एस्टर्स ऑफ बेंजोइक एसिड। हमने carboxylic acid के एस्टर्स में ऑब्जर्व किया था कि एस्टर्स जो हैं वो carboxylic acid के डेरिवेटिव्स होते हैं, तो वो आप किसी भी carboxylic acid से प्रिपेयर कर सकते हो, जिसमें हम कार्बन और हाइड्रोक्सिल बॉन्ड को ब्रेक करके उसके एस्टर्स के फॉर्मेशन कर रहे थे। तो यहाँ पर बेंजोइक एसिड का कोई एस्टर है, यानी आप जो डिफरेंट डिफरेंट एस्टर्स जो बेंजोइक एसिड के होते हैं उन्हें आप परफ्यूमरी इंडस्ट्री में यूज कर सकते हो, क्योंकि यूजुअली जब आप एस्टर्स को डिस्कस करोगे ना तो एस्टर्स के अंदर वैसे भी आप लैब्स में यूज करोगे तो आपको ये पता लगेगा कि एस्टर्स में एक फ्रूटी स्मेल होती है, तो जो फ्रूटी स्मेल है ना उसे परफ्यूमरी इंडस्ट्री में यूज करा जाता है, यानी एक थोड़ी प्लेजेंट सी स्मेल होती है, आप उसको बेयर कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास है sodium benzoate, which is benzoic acid का एक sodium salt, is used as food preservative, food preservative में यूज करा जाता है ये। And higher fatty acids are used for manufacture of soaps and detergents. हमने carboxylic acid की स्टार्टिंग में ऑब्जर्व करा था कि जो हमारे higher chain of carboxylic acids हैं, जिसमें कार्बन 17 और कार्बन 18 तक हमारे कार्बन की इन्वॉल्वमेंट होती है, वो आप फैटी एसिड्स में उसको कैटेगराइज करते हो और उन फैटी एसिड्स का आप यूज करते हो सोप्स और डिटर्जेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग में। तो इसका मतलब है कि फैटी एसिड जो हमारे carboxylic acids हैं, इसका तो बहुत वाइड इंप्लीमेंटेशन है, बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। हमने इसकी हर एक इंडस्ट्री में ऑलमोस्ट इसकी ऑब्जर्वेशन यूजेस को ऑब्जर्व करा है। हमने इसको इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्री में ऑब्जर्व करा, हमने इसको फूड इंडस्ट्री में ऑब्जर्व करा, हमने इसको केमिकल लैब्स के अंदर ऑब्जर्व करा, परफ्यूमरी इंडस्ट्री में ऑब्जर्व करा, textile industry, soaps and detergents की मैन्युफैक्चरिंग में ऑब्जर्व करा, इवन पॉलीमर की सिंथेसिस जो कि नायलॉन 6,6, ये काफ़ी अच्छा आपका पॉइंट हो सकता है। इसको आप 1 मार्क क्वेश्चन में भी आपसे पुटअप करा जा सकता है कि नायलॉन 6,6 की मैन्युफैक्चरिंग में किस carboxylic acid का यूज करा जाता है। सो दिस मीन्स कि carboxylic acid के बहुत ज़्यादा यूजेस, और इसी रीज़न की वजह से हमने carboxylic acid को इतने डिटेल्ड फॉर्मेट में समझा है, क्योंकि अगर इसके यूजेस ही नहीं होंगे तो हम इसको स्टडी करके क्या करेंगे। यूजेस हैं तभी तो इसको स्टडी कर रहे हैं, ताकि इसकी स्टडी से हम कुछ और इसके यूजेस, इसकी कुछ और इंप्लीमेंटेशंस को आइडेंटिफाई कर सकें या किस तरीके से और हम इसकी एनहांस्ड फॉर्मेशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के लिए हमें प्रॉपर स्टडी और प्रॉपर डिस्कशन की रिक्वायरमेंट होती है एक पर्टिकुलर टॉपिक पे। So this was all about the uses of carboxylic acid and along with it your carboxylic acid category is completed, जिसके साथ साथ हमने अपना chapter aldehyde ketones and carboxylic acid complete कर लिया है। इस पूरे चैप्टर में हमने क्या देखा था, सबसे पहले हमने चैप्टर की इंट्रोडक्शन करी थी जिसमें हमने aldehyde, ketones और carboxylic acid को आइडेंटिफाई करा था और किस तरीके से हम इन्हें डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं वो ऑब्जर्व करा था। और उसी पार्ट में हमने इन्हीं इस चैप्टर को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया था, जिसमें फर्स्ट कैटेगरी में हमने कार्बोनिल ग्रुप्स को ऑब्जर्व करा था which are for aldehyde and ketones, और सेकंड कैटेगरी में हमने carboxylic acids के लिए ऑब्जर्वेशन रखी थी which were included in carboxyl functional groups.
फिर जब हमने अपनी फर्स्ट कैटेगरी कवर करी थी तो उसमें हम वन बाय वन करके aldehyde और Ketones को कवर कर रहे थे, जिसमें सबसे पहले हमने उसके नॉमेनक्लेचर और स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करा था, फिर उसके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑब्जर्व करे थे और फिर उसकी प्रॉपर्टीज को कवर करते हुए यूजेस कवर करके हमने फर्स्ट कैटेगरी को खत्म कर लिया था। फिर उसी तरीके से हमने सेकेंड कैटेगरी पर जंप करा था, जहां पर हमने इस carboxylic acid के सबसे पहले नॉमेनक्लेचर और स्ट्रक्चर को समझा था, उसके बाद हमने उसके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन को ऑब्जर्व करा था, फिर प्रॉपर्टीज को कवर करते हुए हम उसके यूजेस को कवर करके अपने पूरे चैप्टर को अब कंप्लीट कर चुके हैं। आई होप आपको पूरा का पूरा चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट नहीं बचे होगी तीनों मॉलिक्यूल्स में। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So if you like the video then do like and share the video and also subscribe to our channel. Thank you.